Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में स्कूल खोलने के लिए बैठक। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने स्कूलों को खोलने को लेकर बैठक बुलाई है। बता दें, शनिवार को होने वाली बैठक में आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव, शिक्षा सचिव के अलावा विभिन्न अभिभावक संघों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। मंत्री शनिवार को होने वाली बैठक में पदाधिकारियों के साथ स्कूलों के खोलने की संभावनाओं पर विचार करते हुए आवश्यक निर्णय लेंगे। बता दें, वे पहले ही इकतीस जनवरी के बाद स्कूलों को खोलने की बात कह चुके हैं। उनके अनुसार सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बड़ी संख्या में बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा का लाभ नहीं मिल पा रहा है। वहीं कोरोना संक्रमण में भी कमी आई है, इसलिए स्कूलों को खोला जा सकता है। Jharkhand में तीन दिनों तक जारी रहेगा सर्दी का सितम। Jharkhand की राजधानी Ranchi समेत Jharkhand के सभी हिस्सों में कोल्ड वेव का असर लगातार जारी है। बता दें, खासकर Ranchi में जो तापमान का पारा लगातार नीचे जा रहा है। सुबह से ही ठंडी हवाओं के बहने से न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई। सर्दी का यह सितम दो से तीन दिनों तक जारी रहेगा और दो फरवरी के बाद ही ठंड से राहत मिलने की संभावना जताई गई है। बता दें, मौसम विभाग का पूर्वानुमान भी है कि अगले दो तीन दिनों तक ठंड का असर रहेगा। वहीं दो फरवरी से राजधानी समेत राज्य का मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा। इसके बाद न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी के संकेत हैं। एक करोड़ का इनामी नक्सली फूटी कौड़ी का मोहताज। असीम मंडल उर्फ राकेश उर्फ आकाश उर्फ तड़ित पर Jharkhand सरकार ने एक करोड़ रुपए का इनाम रखा है। उसके गांव में उसके नाम की एक फूटी कौड़ी भी नहीं है। बता दें, उसके सात भाइयों में से तीन की मौत हो गई, जबकि तीन जिंदा हैं। जो जीवित हैं वे गांव में ही रहते हैं और उनकी जो पैतृक संपत्ति है उनका तीनों भाइयों ने मिलकर बंटवारा कर लिया है। यह जानकारी पुलिस ने अदालत में पेश कर अपनी रिपोर्ट दी है। बता दें, पटमदा इलाके में हुए एक नक्सली हमले के केस में पुलिस द्वारा दायर असीम मंडल के बारे में रिपोर्ट में बताया गया कि वह 35 वर्षों से अपने गांव नहीं गया है। पुलिस ने अदालत में पेश किए साक्ष्य में बताया कि अनुसंधान के सिलसिले में असीम मंडल के उत्तर फुलचक थाना चंद्रकोना जिला मेदिनीपुर पश्चिम बंगाल स्थित आवास पर जाकर वारंट तामील किया गया। Jharkhand के डीलर अब नहीं कर सकेंगे राशन की चोरी। जन वितरण प्रणाली व्यवस्था के तहत Jharkhand सरकार ने लाभुकों में अनाज बांटने के लिए जियो लोकेशन आधारित ऐप विकसित किया है। बता दें, इससे अनाज वितरण किस स्थान पर तथा किस लाभुक को किया गया है, यह जानकारी पोर्टल से मिल सकेगी। इसमें लाभुकों के खाद्यान्न लेते फोटोग्राफ भी पोर्टल पर उपलब्ध रहेंगे ताकि किसी प्रकार की शिकायत मिलने पर सत्यापन किया जा सके। बता दें, इस नई व्यवस्था से विभागीय योजनाओं में पारदर्शिता आएगी और समाज के अति कमजोर जनजातीय समूह को समय पर उनके निवास स्थान पर अनाज मिलने की प्रक्रिया की मॉनिटरिंग भी की जा सकेगी।
Jharkhand में धान खरीद मात्र 18 प्रतिशत। Jharkhand में बम्पर धान की खेती होने के बाद भी Jharkhand में किसान धान बिक्री के लिए आगे नहीं आ रहे हैं। बता दें, सरकार को अभी तक किसानों ने मात्र 18.5 प्रतिशत ही धान बेचा है, जबकि धान खरीदारी की अंतिम तिथि 31 मार्च तक ही है। बता दें, इसके बाद धान की खरीदारी नहीं होनी है। ऐसे में सिर्फ दो माह में 80 प्रतिशत से अधिक धान की खरीदारी करना एक बड़ी चुनौती बन सकती है। बता दें, पिछले बार की तुलना में इस बार धान खरीदारी का लक्ष्य भी 60 लाख क्विंटल से बढ़ाकर 80 लाख क्विंटल कर दिया गया है। लेकिन लैंप्स व पैक्स में अभी तक धान बेचने वालों की संख्या कई जिलों में कम है, जबकि कुछ जिलों में धान रखने की जगह नहीं है। पहले से ही यहां पर धान भर चुके हैं। रिम्स में आठ दिनों में तेरह संक्रमितों की मौत। Jharkhand में कोरोना संक्रमितों की संख्या कम हो रही है, लेकिन इससे होने वाली मौत का आंकड़ा कम नहीं हो रहा है। बता दें, कोरोना वायरस गंभीर बीमारी से पीड़ित लोगों और बुजुर्गों को सबसे ज़्यादा अपना शिकार बना रहा है। बता दें, रिम्स में पिछले आठ दिनों में तेरह संक्रमितों की मौत हो चुकी है। इसमें से सात संक्रमितों की उम्र साठ साल से ज़्यादा थी। शुक्रवार को सबसे ज़्यादा चार बुजुर्ग संक्रमित की मौत हुई है। इसमें से दो बुजुर्ग Ranchi के हैं। बता दें, पचासी साल के एक बुजुर्ग कांटाटोली और एक तिहत्तर साल के बुजुर्ग बड़गाई के रहने वाले थे। Jharkhand में सभी वाहनों के लिए गति सीमा तय। Jharkhand में नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे, निगम क्षेत्र व इससे बाहर के अलावा स्कूल व कॉलेजों के पास वाहनों की रफ्तार का निर्धारण परिवहन विभाग ने तय कर दिया है। इस संबंध में शुक्रवार को परिवहन विभाग के सचिव के के सोन के हस्ताक्षर से गजट प्रकाशित की गई। बता दें, इसके तहत दोपहिया से लेकर सभी तरह के वाहनों की न्यूनतम और अधिकतम गति सीमा अलग अलग तय की गई है। सभी वाहनों की न्यूनतम स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटा रखी गई है। वहीं अधिकतम गति सीमा सभी तरह के वाहनों की अलग अलग रखी गई। संबंधित क्षेत्रों में तय गति से ज़्यादा स्पीड से वाहन को चालान यातायात नियम के उल्लंघन के दायरे में आएंगे। इंडियन गैस एजेंसी ने शुरू की मिक्स्ड डीवीसी योजना। इंडियन गैस एजेंसी ने अपने उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए मिक्स्ड डीवीसी योजना की शुरुआत की है। बता दें, इसके तहत उपभोक्ता 14.2 किलो सिलेंडर के साथ 5 किलो का दूसरा सिलेंडर ले सकते हैं। इसी क्रम में शुक्रवार को कोकर स्थित आदित्य इंडियन गैस एजेंसी के पांच उपभोक्ताओं को इस योजना का लाभ दिया गया। बता दें, इस संबंध में इंडियन के डिविजनल एलपीजी हेड आमीन ने कहा कि वैसे उपभोक्ता जो पैसे के अभाव में दूसरा सिलेंडर नहीं ले पा रहे, उनके लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। इसके मद्देनज़र 14.2 केजी के अलावा दूसरे सिलेंडर के रूप में 5 किलो का सिलेंडर दिया जा रहा है।
सरेंडर कर चुके नक्सली महाराज ने उगले राज। Ranchi आईजी कार्यालय में पिछले दिनों आत्मसमर्पण करने वाले नक्सली सब जोनल कमांडर महाराज प्रमाणिक ने पुलिस को पूछताछ में अपने सहयोगियों एवं मददगारों के नाम बताए हैं। बता दें, उसने अपनी चल एवं अचल संपत्ति चार एकड़ पुश्तैनी जमीन, दो कमरे का खपरैल घर, एक पक्का मकान, एक दो मंजिला मकान, एक हॉस्पिटल, जीवन दीप, एक इंडिगो कार होने की जानकारी दी है। बता दें, भाकपा माओवादी ने बुड्डू चांडिला सब जोनल में जोनल कमांडर के पद के साथ ही जोनल प्रवक्ता होने की बात बताई है। बता दें, पिछले दिनों पुलिस के सामने सरेंडर करने वाले नक्सली सब जोनल कमांडर महाराज प्रमाणिक ने पुलिस को जानकारी दी है कि वर्ष 2008 में कंडरा एवं 2009 में चांडिला थाना से उसे जेल भेजा गया था। Ranchi के बीएयू में तैयार हो रहा बायोडायवर्सिटी पार्क। बीएयू में तैयार हो रहे हॉर्टिकल्चर बायोडायवर्सिटी पार्क में लोग फल, फूल, सब्जी और औषधीय एवं सुगंधित पौधों की विभिन्न प्रजातियों से रूबरू हो पाएंगे। बता दें, इसके विकसित करने के लिए संस्थान के वैज्ञानिक जुटे हुए हैं। विद्यार्थियों, शोधार्थी, किसानों और पौधों में रुचि रखने वाले लोगों के लिए यह विशेष साबित होगा। विश्वविद्यालय की 10 एकड़ भूमि में यह पार्क तैयार हो रहा है। अगले छह माह में इसे तैयार करने का लक्ष्य भी रखा गया है। Jharkhand में लंबित है दाखिल खारिज के पैंसठ हजार से ज़्यादा मामले। Jharkhand में अब भी दाखिल खारिज के पैंसठ हज़ार से अधिक मामले लंबित है। बता दें, इनमें बड़ी संख्या में मामले तीस दिनों से अधिक समय तक के हैं। वहीं कई अंचलों में नब्बे दिनों से भी अधिक समय तक मामले लंबित रखे गए हैं। यह स्थिति तब है जब संबंधित उच्चाधिकारी लगातार म्यूटेशन के मामले में निपटारे का निर्देश दे रहे हैं। बता दें, इस मामले में मुख्य सचिव ने भी जल्द कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। उन्होंने सभी जिलों के डीसी से कहा था कि दाखिल खारिज के मामले लंबित नहीं रखे। बता दें, Ranchi जिले के कुछ अंचलों में ज़्यादा मामले लंबित हैं, उनमें कांकी में चौबीस सौ तिहत्तर हैं। गुमला में डायन बिसाही के शक में वृद्ध महिला की हत्या। गुमला में डायन बिसाही के शक में वृद्ध महिला की हत्या कर दी गई। बता दें, सिसई थाना के कारण पंडरानी डाहू टोली गांव में अंधविश्वास के कारण जिबली देवी पैंसठ वर्षीय की गुरुवार को उसके ही घर में कुदाल से काटकर हत्या कर दी गई। बता दें, वृद्ध महिला झाड़ फूक का काम करती थी, साथ ही घर में अकेले रहती थी। मृतका के दो बेटे हैं, दोनों बंगाल मजदूरी करने गए हुए हैं। दोनों का परिवार मृतक से अलग रहता है। गुमला पुलिस ने जंगल में घुसकर नक्सलियों पर प्रहार का प्लान बनाया। Jharkhand की गुमला पुलिस ने जंगल में घुसकर भाकपा माओवादियों पर प्रहार करने की योजना बनाई है। बता दें, इस योजना के तहत गुमला के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एहतेशाम बकारिब के नेतृत्व में नक्सलियों के खिलाफ बिशुनपुर प्रखंड के बनालता, जमटी, घाघरा सहित दर्जन भर गाँव में ऑपरेशन चलाया गया। पुलिस बाइक से नक्सलियों की मांद में घुसी, इससे ग्रामीणों में सुरक्षा का भाव जगा है। बता दें, गुमला एसपी खुद हथियार टांग कर बाइक से जंगल में चल रहे थे।
Jharkhand पहुंचे कांग्रेस के नए प्रभारी अविनाश पांडे। कांग्रेस के Jharkhand प्रभारी आरपीएन सिंह के भाजपा में चले जाने के बाद कांग्रेस आला कमान द्वारा तैनात किए गए नए Jharkhand कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे शनिवार को पहली बार Ranchi पहुंचे। बता दें, Ranchi पहुंचने के बाद प्रदेश कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने सबसे पहले बिरसा चौक पर भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर जाकर श्रद्धा सुमन अर्पित किया। भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा को माल्यार्पण किया। कार्यकर्ताओं के जयकारे के बीच कांग्रेस नेताओं से मिलने के लिए वह रवाना हो चुके। बता दें, एक घंटा गेस्ट हाउस में आराम करने के बाद वह कांग्रेस नेताओं से मुलाकात करेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.